नमस्कार, Mahake Hindi चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं सोहन लाल शर्मा। आज के इस practice set में Abhivyakti Aur Madhyam पुस्तक के तीन पाठों के MCQ संकलित है। तो कीजिए प्रैक्टिस इन सवाल जवाबों की और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। practice set की यह श्रृंखला आपके लिए कितनी उपयोगी साबित हो रही है, कमेंट कर बताइएगा। तो चलें प्रश्नों की ओर। पहला प्रश्न, समाचार पत्र की आवाज़ किसे माना जाता है? ए फीचर, बी संपादक के नाम पत्र, सी संपादकीय या डी आलेख। और सही उत्तर है सी संपादकीय। अगला प्रश्न, किसी समाचार संगठन में काम करने वाले नियमित वेतनभोगी पत्रकार को क्या कहते हैं? ए फ्रीलांसर, बी पूर्णकालिक पत्रकार, सी अंशकालिक पत्रकार या डी अल्पकालिक पत्रकार। सही जवाब बी पूर्णकालिक पत्रकार। अगला सवाल, फीचर की कौन सी विशेषता है? ए सृजनात्मक, बी सुव्यवस्थित, सी आत्मनिष्ठ और डी उपयुक्त सभी। और सही जवाब है डी उपयुक्त सभी। अगला सवाल, तथ्यों, सूचनाओं तथा आंकड़ों की गहरी छानबीन करने वाली रिपोर्ट को क्या कहते हैं? ए विवेचनात्मक रिपोर्ट, बी विश्लेषणात्मक रिपोर्ट, सी खोजी रिपोर्ट या डी इन डेप्थ रिपोर्ट। और सही जवाब है डी इन डेप्थ रिपोर्ट। अगला प्रश्न, पेज थ्री पत्रकारिता का आशय है? ए जिसमें अमीरों की बड़ी-बड़ी पार्टियों तथा महफिलों का वर्णन हो, बी जिसमें लोकप्रिय लोगों के निजी जीवन के बारे में बताया जाए, सी उपयुक्त दोनों या डी इनमें से कोई नहीं। और सही जवाब है सी उपयुक्त दोनों। अगला प्रश्न, किसी सामग्री से उसकी भाषा शैली, व्याकरण, वर्तनी तथा तथ्यात्मक अशुद्धियों को दूर करते हुए पठनीय बनाना किसका कार्य है? पठनीय यानी पढ़ने योग्य। ए पत्रकार का, बी संपादक का, सी संवाददाता का या डी इनमें से कोई नहीं। और सही जवाब बी संपादक का। अगला सवाल, आमतौर पर अखबारों और पत्रिकाओं में फीचर कितने शब्दों तक छपते हैं? ए 100 से 1500 शब्दों में, बी 500 से 2000 शब्दों में, सी 250 से 2000 शब्दों में या डी 1000 से 2000 शब्दों में। और सही जवाब है सी 250 से 2000 शब्दों में।
अगला सवाल, अंशकालिक पत्रकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? ए खोजी पत्रकार, B freelancer, C stringer, D इनमें से कोई नहीं। और सही जवाब है सी स्ट्रिंगर। अगला सवाल, किसी भी माध्यम के लेखन के लिए किसे ध्यान में रखना होता है? ए माध्यमों को, बी लेखक को, सी बाजार को या डी जनता को। और सही जवाब है ए माध्यमों को। अगला सवाल, भारत में पहला छापाखाना कहाँ खोला गया था? A Mumbai, B Goa, C Gujarat और डी पश्चिम बंगाल। सही जवाब है बी गोवा। अगला प्रश्न, रेडियो में कौन सी सुविधा उपलब्ध नहीं होती? ए एक समाचार को कभी भी कहीं भी नहीं सुन सकते। बी किसी गूढ़ शब्द के अर्थ को तत्काल नहीं ढूंढ सकते। सी अखबार की तरह पीछे लौट कर नहीं सुन सकते। या डी उपयुक्त सभी। और सही जवाब है डी उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न, वेबसाइट पर विशुद्ध पत्रकारिता किसने शुरू की? ए तहलका डॉट कॉम ने, बी हिंदुस्तान टाइम्स ने, सी आज तक ने या डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब ए तहलका डॉट कॉम ने। अगला सवाल है कि हिंदी के पहले साप्ताहिक पत्र के संपादक कौन थे? A Pandit Jugal Kishore Shukla, B Bal Mukund Gupt, C Jugal Kishore Gupt और डी भारतेंदु हरिश्चंद्र। और सही जवाब है ए पंडित जुगल किशोर शुक्ल। अगला प्रश्न, उस लेख को क्या कहते हैं जिसमें किसी मुद्दे के प्रति समाचार पत्र की अपनी राय प्रकट होती है? ए संपादक के नाम पत्र, बी संपादकीय, सी आलेख या डी patrakariya lekhan. सही जवाब है बी संपादकीय यानी एडिटोरियल। अगला प्रश्न, किसी बड़ी खबर को कम से कम शब्दों में दर्शकों तक तत्काल पहुंचाना कहलाता है? A dry anchor, B phone in, C breaking news या डी लाइव। सही जवाब है सी ब्रेकिंग न्यूज़।
अगला सवाल, भारत में एफएम की शुरुआत कब हुई? ए वर्ष 1990 में, बी वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में, सी वर्ष उन्नीस सौ बानवे में और डी वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में। और सही जवाब है डी वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में। अगला प्रश्न, vishesh lekhan की भाषा शैली की क्या विशेषता है? ए उस विशेष क्षेत्र की शब्दावली से परिचित होना, बी उस विशेष क्षेत्र से परिचित होना, सी विशेष विषय पर लेखन करना या डी लेखन करते समय विभिन्न भाषाओं की शब्दावली का प्रयोग करना। और सही जवाब है ए उस विशेष क्षेत्र की शब्दावली से परिचित होना। अगला सवाल, समाचार पत्र पत्रिकाओं में vishesh lekhan किन विषयों पर किया जाता है? ए अर्थ व्यापार, बी सिनेमा या मनोरंजन, सी खेलकूद या डी उपयुक्त सभी। और सही जवाब है डी उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न, vishesh lekhan कहलाता है? ए सामान्य लेखन से हटकर किसी विशेष विषय पर किया गया लेखन, बी किसी विषय पर लिखा गया रचनात्मक लेखन, या सी किसी विषय पर किया गया क्रियात्मक लेखन और डी किसी भी विषय पर किया गया गतिशील लेखन। तो सही जवाब है सामान्य लेखन से हटकर किसी विशेष विषय पर किया गया लेखन। अगला प्रश्न, vishesh lekhan के लिए किस प्रकार की भाषा शैली अपेक्षित है? ए साहित्यिक भाषा, बी बाजारू भाषा, सी सहज सरल तथा बोधगम्य भाषा या डी हिंदी उर्दू मिश्रित भाषा। सही जवाब है सी सहज सरल तथा बोधगम्य भाषा। अगला सवाल, इनमें से कौन सा शब्द आर्थिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? ए मुद्रास्फीति, बी व्यापार घाटा, सी गुगली और डी निवेशक। और सही जवाब है सी गुगली। अगला सवाल, विशेष संवाददाता किन्हें कहते हैं? ए जिन रिपोर्टरों द्वारा सरकारी एजेंसियों पर रिपोर्टिंग की जाती है, बी जिन रिपोर्टरों द्वारा हर क्षेत्र में रिपोर्टिंग की जाती है, सी जिन रिपोर्टरों द्वारा विशेषीकृत रिपोर्टिंग की जाती है, या डी जिन रिपोर्टरों द्वारा स्कैम घोटालों से संबंधित रिपोर्टिंग की जाती है। तो सही जवाब है कि जिन रिपोर्टरों द्वारा विशेषीकृत रिपोर्टिंग की जाती है, यानी उत्तर सी।
अगला सवाल, जनसंचार माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम है? ए अखबार, बी रेडियो, सी टेलीविज़न या डी इंटरनेट। तो सही जवाब है ए अखबार। अगला और अंतिम प्रश्न, स्तंभ लेखन में किसके विचार होते हैं? ए समाचार पत्र के, बी लिखने वाले लेखक के, सी संपादक के या डी इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब है बी लिखने वाले लेखक के। ऐसे ही उपयोगी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक व शेयर करना न भूलें। बने रहिए चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।